Hello friends, welcome back to Garbh Guru. मैं DrPriyankaYadav और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपके बच्चे के लिए जब आप diaper खरीदते हैं तो उसमें कौन-कौन सी चीज़ें आपको देखनी चाहिए। diaper में बहुत सारे क्वेश्चन ये आ रहे थे कि diaper सिलेक्ट हम कैसे करें, कौन सी साइज़ सिलेक्ट करें, बच्चे को रेसिस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं diaper पहनाने से, तो रेसिस कम हो उसके लिए क्या करें, फिटिंग अच्छे से नहीं आ रही, लीकेज हो रहा है, रात में बच्चा अच्छे से सो नहीं रहा है, तो उन सब का सोल्यूशन क्या है। और यदि हम सिलेक्ट करना चाहते हैं diaper तो ब्रांड कैसे हम सिलेक्ट करें, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे diaper आ रहे हैं, तो कौन से diaper बच्चे के लिए सही है और उसमें क्या-क्या चीज़ें हमें देखनी चाहिए, वो सारी चीज़ों का डिस्कशन इस video में हम करने वाले हैं। फ्रेंड, आखिरी तक जुड़े रहिएगा। बच्चे का diaper वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि यदि आप diaper अच्छे से नहीं लेंगे, सिलेक्शन diaper का अच्छा नहीं करेंगे, तो बच्चे को कंफर्ट भी नहीं होगा, उसको बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी। और यदि आप वहाँ पर जाएंगे बाहर तो भी वहाँ पर बच्चे को दिक्कत आ सकती है। तो diaper selection एक बहुत ही मेन काम है, तो उसका गाइडेंस आज हम आपको देने वाले हैं। तो video आखिरी तक जुड़े रहिएगा। video अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, आपके लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं, कौन सी ब्रांड का diaper, किस तरह के फीचर्स उसमें होने चाहिए, वो आप कैसे सिलेक्ट करेंगे और साइज सिलेक्शन में भी हम आपको हेल्प करने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, कौन सी ब्रांड हम सिलेक्ट करें, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी ब्रांड है, तो उसमें से सबसे अच्छी कौन सी है जिसमें आगे मैंने जितने फीचर्स बताए थे वो सारे फीचर्स आ जाए, तो उसके लिए हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं लवलैप का diaper. LuvLap का diaper हम आपको क्यों सजेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर वो सारे फीचर्स है जो मैंने आगे आपको बताए थे। सबसे पहला फीचर, ये 12 आवर प्रोटेक्शन देता है आपके बच्चे को, यानी कि रात में बहुत ज़्यादा एक क्वेरी आती है कि रात, रात में बच्चा उठ जाता है, बार-बार रोने लगता है, diaper लीक हो जाता है, वहाँ पर diaper बहुत ज़्यादा हेवी हो जाता है। तो 12 आवर प्रोटेक्शन है, पूरी रात बच्चे को अच्छे से नींद देगा और रात की नींद अच्छी आएगी तो पूरे दिन बच्चा एक्टिव भी रहेगा। तो 12 आवर प्रोटेक्शन वो सबसे पहला मेन इसका फीचर है। दूसरी कॉमन दिक्कत diaper में रहती है रेसिस की, तो ये रेसिस नहीं होने देगा क्योंकि इसके अंदर एलोवेरा है, एलोवेरा जेल टेक्निक है, जिसके चलते वहाँ पर आपके बच्चे में रेसिस की दिक्कत नहीं होगी। दूसरा, यूरिन की स्मेल ज़्यादा आती है, तो यूरिन की स्मेल भी नहीं आएगी, अच्छी एलोवेरा की स्मेल आपके आएगी वहाँ पर, क्योंकि इसके अंदर एलोवेरा है, तो बच्चे में रेसिस की दिक्कत नहीं होगी, बच्चे की स्किन सॉफ्ट रहेगी। दूसरा इसका फीचर ये है कि लॉन्ग लास्टिंग ड्राइनेस आपको देगा। बच्चे की स्किन में यदि वहाँ पर गीला गीला रहेगा बच्चे को तो अच्छा नहीं लगेगा, उसको इरिटेशन होगा, वो रोने लगेगा। तो लॉन्ग लास्टिंग ड्राइनेस आपको देगा ये।
और वहाँ पर इवनली डिस्ट्रीब्यूट करेगा यूरिन को। तो जो भारीपन लगता है, पेंट नीचे से भारी हो जाता है, इवनली डिस्ट्रीब्यूट होगा यूरिन तो बच्चे को भारीपन भी नहीं लगेगा और वो पूरे दिन एक्टिव रहेगा, उसकी हिलचाल में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आराम से वो घूम फिर सकता है। रात में सोते समय भी इवनली डिस्ट्रीब्यूट रहेगा तो बच्चे के नीचे के भाग में जो गठन हो जाती है ऐसा कोई भी नहीं रहेगी दिक्कत। तो ये इवन डिस्ट्रीब्यूट करता है और लॉन्ग लास्टिंग ड्राइनेस देता है। बच्चे को diaper पहनाने में भी आसान और बच्चे को पहनने में भी आसान और कंफर्ट लेवल बहुत अच्छा, क्योंकि इसकी जो डिज़ाइन है यहाँ से वेस्ट बैंड इलास्टिक जो है वो बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही अच्छा है। हिप बैंड इलास्टिक भी बहुत ही सॉफ्ट है, तो बच्चे को वहाँ पर इरिटेशन नहीं होगा, वहाँ पर रेसिस नहीं होगा। हिप जॉइंट में वहाँ पर रेसिस बहुत ज़्यादा कॉमन है, जिसके चलते बच्चे को बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है, बहुत ज़्यादा रोना आता है, उसको diaper पहनना अच्छा नहीं लगता है। तो इसके जो इलास्टिक है वो बहुत ही अच्छे हैं। दूसरी इसकी फीलिंग जो है वो कॉटन जैसे आएगी। दूसरा साइज सिलेक्शन कैसे करें, क्योंकि बहुत सारे साइज़ के diaper मिलते हैं तो उसमें साइज़ देखो, यदि आप स्मॉल में जाएंगे तो लिखा होगा अप टू फाइव, फिर मीडियम में जाएंगे तो लिखा होगा वहाँ पर फाइव टू एट। तो यदि आपका बच्चे का वजन पाँच किलो है तो आप दोनों में से कौन सा diaper सिलेक्ट करेंगे? तो diaper जब आप सिलेक्ट करें तब एक बात आपको ध्यान में रखनी है कि diaper की जो वहाँ पे रेंज दी गई होती है, साइज़ रेंज, बच्चे का वजन की साइज़ रेंज वहाँ पे दी गई होगी, तो उसमें उसको हाफ कर दीजिए। जैसे कि फाइव टू एट लिखा है तो उसका हाफ कीजिए और उसमें आपका बच्चे का वजन होता है वो फर्स्ट हाफ में गिनना चाहिए। आपका बच्चे का वजन पाँच है तो आप मीडियम में जाएंगे, क्योंकि स्मॉल में वो लेटर हाफ में गिरेगा और मीडियम में जाएंगे तो वो फर्स्ट हाफ में गिरेगा। तो आपको diaper लेना है फर्स्ट हाफ में जो वेट आपका बच्चे का गिरे रेंज में, उसमें आपको जाना है, तो आप जाएंगे मीडियम के साथ, स्मॉल तक नहीं जाएंगे आप। तो इस तरह से आप अपने बच्चे की diaper की जो सिलेक्शन होती है साइज़ की, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है बच्चे के कंफर्ट लेवल के लिए, लीकेज ना हो उसके लिए। यदि साइज़ बड़ी होगी तो लीकेज होगा, यदि स्मॉल होगी तो बच्चे को कंफर्ट लेवल नहीं होगा। तो साइज़ सिलेक्शन भी प्रॉपर तरीके से करना ज़रूरी है। यदि आप भी लव लैब के diaper लेना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी, वहाँ पर जाके आप इसको परचेस कर सकते हैं, अपनी BABY के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसमें से भी कुछ क्वेरी है, कुछ कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ ही सकते हैं, या फिर हम Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। अभी तक Subscribe नहीं किया Garbh Guru तो कर लीजिए, ऐसे नए नए वीडियोस हम लाते रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड, फिर जल्दी से मिलेंगे नए वीडियोस के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.